चेन स्टेक का अगर अलाइनमेंट का प्रॉब्लम हो जाता है, चेन उतर रहा बार बार अगर आपका साइकिल का या फिर आपका बच्चा का साइकिल का, चाहे 14 इंच हो या फिर 16 इंच हो या फिर 20 इंच हो या फिर सीनियर साइकिल हो 20 60 में या फिर जूनियर साइकिल हो 20 40 में। तो गाइस जैसा कि ये बीस एक पचहत्तर का साइकिल आप देख पा रहे हैं गाइस, तो बच्चा ये साइकिल को चला रहा था और बहुत ही ज़्यादा जोर से गिराने की वजह से क्या हुआ गाइस, इसका जो चेन स्टेक देख पा रहे हैं गाइस, जिसे बैक स्टेक भी बोला जाता है और इसे चेन स्टेक बोला जाता है, तो ये दोनों ही क्या हुआ गाइस कि आपका जो है टेढ़ा हो चुका है, ठीक है। इसके वजह से चेन बार बार उतरने का प्रॉब्लम आ रहा था। और देखिए गाइस हम आप लोग को एक चीज़ और दिखाते गाइस, जैसा कि ये साइकिल में आप देख पा रहे हैं गाइस, तो देखिए गियर के पास में चेन लगा हुआ नहीं है, जो कि आपको पीछे चक्के वाली साइड में, तो देखिए चेन एकदम जो है टूट के फंस चुका है गाइस। तो ये चेन को भी हम रिपेयर करेंगे और ये जो बैक स्टेक का जो अलाइनमेंट है गाइस, बैक स्टेक और चेन स्टेक का जो अलाइनमेंट है गाइस, इसे भी ठीक करेंगे। तो किस प्रोसेस के साथ में होगा, कैसे होगा, आप लोग को अच्छे से स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। हम आप लोग से रिक्वेस्ट करेंगे वीडियो को पूरा कंप्लीट देखें, तभी आप जान पाएंगे कि बैक स्टेक सीधा कैसे होता है, क्योंकि गाइस इस चीज़ को समझने के लिए आपको बारीकी से वीडियो को देखना पड़ेगा। और गाइस बताना चाहेंगे ये जो चेन स्टेक बैक स्टेक जो टेढ़ा का प्रॉब्लम है गाइस, अधिकतर आपको जो है बच्चा साइकिल में ही देखने को मिलेगा। अगर बड़ा साइकिल में भी ये प्रॉब्लम होता है guys, chain stake back stake टेढ़ा का गाइस, चाहे सीनियर साइकिल हो या फिर जूनियर साइकिल हो, ट्वेंटी सिक्सटी हो या फिर ट्वेंटी फोर्टी हो या फिर देसी बाईस इंच बीस इंच कोई भी साइकिल हो गाइस, सभी में सेम प्रोसेस के साथ में चेन स्टेक सीधा होता है गाइस। तो आपको जो हम यही साइकिल में बताने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादा करके जो ये प्रॉब्लम आता है गाइस बच्चों की साइकिल में ही आता है। अगर फोर्टीन इंच का साइकिल है या फिर सिक्सटीन इंच का साइकिल है तो सभी में सेम प्रॉब्लम होता है। सबसे पहले आपको क्या करना है गाइस, चेन कवर साइकिल का खोल लेना है। तो चलिए हम चेन कवर खोलते हैं और आप लोग को दिखाते हैं कैसे चेन कवर खोलना है। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, पैडल को इस तरह से खोल लेना है। कोई कोई साइकिल में जो है बिना पैडल खोले हुए चेन कवर निकल जाता है और कोई कोई साइकिल में पैडल खोलना पड़ता है, ठीक है, बच्चा साइकिल में ही। तो इस तरह से आपको जो है पैडल को खोल लेना है। इधर साइड का जो पैडल होता है गाइस गियर साइड का, वो आपका जो है सीधा थ्रेड होता है, इसलिए आपका सीधा खुलेगा। जिस प्रोसेस के साथ में देखें उस प्रोसेस के साथ में आपको पैडल खोल लेना है। उसके बाद गाइस हब एक्सल नट को आपको खोलना है और चक्का को बाहर निकाल लेना है, ठीक है। तो हम हब एक्सल नट को खोल के चेन कवर और चक्का दोनों ही बाहर निकालते हैं, फिर आप लोग को बताते हैं कैसे चेन स्टेक और बैक स्टेक सीधा होगा, टेढ़ा कैसे देखा जाता है। तो सो गाइस तो ये देखिए हमारा चेन कवर जो है बाहर निकल गया और चक्का भी हम एक साइड खोल दिए हैं, आप दूसरा साइड में खोल लेते हैं।
सो गाइस चक्का जो है बाहर नहीं आ रहा, ब्रेक में फंस रहा है, तो आपको क्या करना है, ब्रेक को लूज कर लेना है इस तरह से, जैसा कि देख पा रहे हैं। ये आपका 10 नंबर स्पैनर से भी खुल जाएगा और मंकी प्लायर से भी खुल जाएगा, जिसे हम लोग तोता प्लायर भी बोलते हैं। अगर ये टूल अगर आप बाई करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दिए हैं, वहाँ से आप ये टूल को बाई कर सकते हैं। बहुत ही रनिंग टूल है गाइस साइकिल में। सो गाइस तो ये देखिए चक्का हमने खोल लिए हैं, चैन को बाहर निकाल लेते हैं जो फंसा हुआ है। उसके बाद पहले जो है चेन जोड़ेंगे गाइस, उसके बाद फिर आप लोग को बैक स्टेक अलाइनमेंट के बारे में बताएंगे। सो गाइस चेन जो है हम जोड़ लिए हैं गाइस, तो चेन जो टूटा नहीं था, चेन का जो लॉक होता है गाइस वो खुल गया था। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं गाइस इस जगह में, तो यहाँ पर देखिए हम जो है दो कड़ी चेन जोड़े हैं गाइस, और इसका जो टूटा हुआ था गाइस एक कड़ी हम खोल के निकाल दिए, तो चेन हम अच्छे से जोड़ लिए हैं। अब चलिए आप लोग को हम दिखाते हैं चेन स्टेक का अगर अलाइनमेंट का प्रॉब्लम हो जाता है, चेन उतर रहा बार बार अगर आपका साइकिल का या फिर आपका बच्चा का साइकिल का, चाहे 14 इंच हो या फिर 16 इंच हो या फिर 20 इंच हो या फिर सीनियर साइकिल हो 20 60 में या फिर जूनियर साइकिल हो 20 40 में। सो गाइस तो कैसे होगा, किस प्रोसेस के साथ में होगा, वीडियो को एकदम बारीकी से देखें, आपको समझ में आ जाएगा और आप आसानी से अपना बच्चा का साइकिल का हो या फिर अदर कोई भी साइकिल हो, आप, आप आसानी से सीधा कर सकते हैं। सबसे पहले गाइस जो पैडल हम खोले थे वो पैडल को थोड़ा सा हाथ से टाइट कर देते हैं। सो गाइस हम पैडल को टाइट कर दिए। सो गाइस अब हम आप लोग को बताते हैं चेन स्टेक सीधा कैसे करना है, इसका अलाइन को कैसे देखना है। तो आपको क्या करना है गाइस, सबसे पहले आपको गियर में चेन को इस तरह से फंसाना है गाइस, फिट करना है। देखिए हम गियर में चेन को फिट कर लिए हैं। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, यहाँ का दूरी देखना है गाइस, ठीक है। यहाँ का दूरी इतना पर रहेगा गाइस, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो इस जगह का दूरी आप कैसे देखेंगे गाइस, आपको बताना चाहेंगे। जैसा कि ये व्हील आप देख पा रहे हैं गाइस, जैसा कि ये व्हील जो है गाइस फ्री व्हील साइड में यहाँ पर जो चेन लगता है गाइस फ्री व्हील में, और यहाँ का जो गेपिंग आप देख रहे हैं गाइस नट का, तो ये गेपिंग को आपको देखना है, यानी इतना आपको मिलाना है, ठीक है। इतना गेपिंग का हिसाब से जो है गाइस देखिए चेन यहाँ रहेगा तो इतना गेपिंग आपको मिलाना है, तो इतना पे आपको चेन को पकड़ना है। तो पकड़ना कैसे गाइस हम आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। जैसा कि गाइस देख पा रहे हैं चेन को हम पकड़ लिए गाइस, देखिए जितना पे हम आप लोग को बोले थे उतना पे हम पकड़ लिए हैं। पकड़ने के बाद आपको क्या करना है गाइस, पैडल को इस तरह से आपको घुमाना है, ठीक है गाइस। इस तरह से घुमाएंगे तो गियर से जो है गाइस चेन आपका उतरने लगेगा, चाहे आपका लेफ्ट साइड में हो या फिर राइट साइड में हो, ठीक है। जिधर भी आपका चेन उतरता है तो समझ जाइए उधर ही टेढ़ा है, तो हमें उसका उल्टा साइड में सीधा करना है, ठीक है गाइस। कहने का मतलब ये है, जैसा कि गाइस चेन आप देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस, तो ये चेन का जो यहाँ का डिस्टेंसिंग आप देख पा रहे हैं गाइस, तो ये डिस्टेंसिंग देखिए अलाइन का थोड़ा सा प्रॉब्लम है, यानी अंदर तरफ जो है चेन ज़्यादा भागा हुआ है इस तरह से गाइस, ठीक है। तो यहाँ तक जब हम कर रहे हैं तो चेन थोड़ा सा ज़्यादा भागा हुआ, कैमरा में आप समझ पा रहे हैं कि नहीं वो हम क्लियरली नहीं बता सकते गाइस, लेकिन आप लोग को बताने का हम कोशिश कर रहे हैं।
जैसा कि आप ये चेन देख पा रहे हैं गाइस, ठीक है, ये चेन देख पा रहे हैं, तो चेन को हम इतना पे पकड़ लिए, ठीक है, क्योंकि फिर भी इतना पे रहेगा और ये चेन स्टिक में चेन सटेगा नहीं इसके वजह से, ठीक है गाइस। तो इतना पे आपको पकड़ लेना है। उसके बाद गाइस चेन का अलाइन आपको देखना है, ठीक है। ये देखिए ये तिरछा बता रही है, यानी अंदर तरफ जो है बैक स्टिक ये गाइस अंदर तरफ दबा हुआ है, ठीक है, तो इसे हमें बाहर तरफ करना है। तो एक नहीं होगा, दोनों ही होगा। दोनों ही कैसे करना है गाइस, तो आप लोग को दिखाते हैं और बताते हैं। उससे पहले हम एक बार रोटेट करके आप लोग को दिखाते हैं। जैसा कि हम रोटेट कर रहे हैं गाइस गियर को, ठीक है, आप देख पा रहे हैं। तो इसमें देखिए अगर हम ज़्यादा कर रहे हैं तो देखिए चेन उतर रहा है, ठीक है गाइस। तो देखिए यहाँ से चेन उतर गया, तो यही प्रोसेस के साथ में चेन उतरेगा गाइस। तो हालांकि ये माइनर है, ये ज़्यादा नहीं है, ठीक है। हालांकि गाइस ये आपका ज़्यादा नहीं है, कम है, तो इसको भी हमको सीधा करना पड़ेगा, इसीलिए चेन उतरने का बार बार प्रॉब्लम आ रहा था। जल्दी जल्दी नहीं, लेकिन बार बार चेन उतरने का प्रॉब्लम आ रहा था, थोड़ा सा लेट से उतर रहा था। अगर ज़्यादा टेढ़ा रहेगा तो ये बहुत जल्दी जल्दी उतरेगा, आपका फ्रीव्हील साइड से हो या फिर गियर साइड से हो, ठीक है। इस प्रोसेस के साथ में अगर आपका बाहर तरफ चेन अगर टेढ़ा रहेगा, अगर आपका बाहर तरफ बैक स्टिक का अलाइनमेंट का प्रॉब्लम रहेगा, तो ये चेन क्या होगा गाइस, बाहर तरफ उतरेगा इस तरह से, ठीक है गाइस। जैसा कि देख पा रहे हैं इस तरह से चेन जो है बाहर तरफ उतरेगा गियर से, ठीक है। ये प्रोसेस के साथ में आपको देखना है अच्छे से। देखने के बाद आपको क्या करना है, अगर बाहर तरफ चेन अगर उतर रहा है इस तरह से, ठीक है गाइस, अगर बाहर तरफ चेन अगर उतर रहा है इस तरह से गाइस, तो आपको क्या करना है, ये जो चेन स्टिक देख रहे हैं इसे आपको जो है उस साइड में भगाना है, ठीक है, राइट साइड की ओर भगाना है हथौड़ी प्रेस करके। और गाइस अगर आपका चेन जो है अंदर तरफ की ओर उतर रहा है, गियर साइड से हो या फिर फ्रीव्हील साइड से हो, ठीक है, फ्रीव्हील साइड से ज़्यादा करके चेन नहीं उतरता, ज़्यादा करके उतरता है तो गियर साइड से उतरता है, ठीक है। अगर इधर से उतरता है तो फिर आपको क्या करना है, चेन स्टिक जो है बाहर साइड की ओर करना है, ठीक है। ये चीज़ को ध्यान देते हुए आपको करना है। अब चलिए हम आप लोग को बताते हैं इसे सीधा कैसे करना है। उससे पहले गाइस हम आप लोग से रिक्वेस्ट करेंगे, अगर चैनल में न्यू आया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हमारे इस चैनल पे आपको नॉलेजफुल वीडियो हमेशा मिलते रहेंगे साइकिल रिलेटेड में। एक प्यारा सा लाइक कर दे और प्यारा सा एक नीचे कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए आप लोग को बताते हैं चेन स्टिक सीधा कैसे करना है। और एक चीज़ बताना चाहेंगे गाइस, वीडियो को पूरा कंप्लीट देखने के बाद अदर दोस्तों को शेयर जरूर करें, क्योंकि अदर दोस्तों को भी काम में आने वाला वीडियो है। सो गाइस आपको क्या करना है, Hammer ले लेना है। Hammer लेने के बाद गाइस जैसा कि हम आप लोग को बताएं गाइस, अगर जैसा कि हम आप लोग को बताएं गाइस, अगर चेन अंदर तरफ दबा हुआ है गाइस, अगर चेन जो है अंदर तरफ उतर रहा है गियर साइड में, तो आपको क्या करना है, चेन स्टिक को जो है गाइस आपको बाहर साइड की ओर करना है, ठीक है गाइस। अगर बाहर साइड की ओर चेन अगर उतर रहा है तो चेन स्टिक को आपको अंदर साइड की ओर करना है। करने से पहले आपको क्या करना है गाइस, ये जो Hammer देख रहे हैं गाइस, यहाँ का आपको डिस्टेंसिंग देख लेना है, ठीक है। Hammer से इस तरह से डिस्टेंसिंग आपको देख लेना है। डिस्टेंसिंग देखने के बाद आपको क्या करना है गाइस, जैसा कि ये हम बताएं गाइस, तो ये हमारा जो साइकिल का है गाइस, ये हमारा जो है अंदर साइड की ओर चेन उतरता है, ठीक है। कभी कभी चेन उतरता है अंदर साइड की ओर, तो बच्चा को चलाने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो हम क्या करेंगे, चेन स्टिक को जो है बाहर साइड की ओर भगाएंगे। तो भगाना किस तरह से गाइस, एक नहीं भगेगा, दोनों साथ में भागेगा। तो इस तरह से आपको Hammer लेना है। Hammer लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह से Hammer करना है इस जगह में, ठीक है, हथौड़ी मारना है। इस तरह से आपको जो है हथौड़ी मारना है एक साइड में। उसके बाद गाइस आपको दूसरा साइड में हथौड़ी मारना है।
इस तरह से आपको दोनों साइड में हथौड़ी हिसाब से मार लेना है गाइस, जैसा कि हम आप लोग को दिखा दिए। उसके बाद आपको क्या करना है गाइस, चेन का अलाइनमेंट को देखना है। तो ये देखिए गाइस, चेन का अलाइनमेंट हमारा जो है दो हथौड़ी में ही एकदम क्लियर हो गया गाइस, ठीक है। किसी किसी में ज़्यादा अगर रहेगा गाइस तो आपको ज़्यादा भगाना पड़ेगा, तो ये चीज़ को आपको ध्यान देते हुए करना है, या अगर डिस्टेंसिंग आपको देखते हुए करना है, ठीक है। ये डिस्टेंसिंग को आपको मिलाना है, एक बाई एक दोनों को साथ में मिलाना है। इधर अगर आप दो हथौड़ी प्रेस करेंगे तो इधर भी आपको दो ही हथौड़ी प्रेस करना है, इधर अगर आप तीन हथौड़ी प्रेस कर रहे हैं तो इधर भी आपको तीन हथौड़ी ही प्रेस करना है। तो ये चीज़ को देखते हुए आपको एकदम सीधा कर लेना है गाइस। इसमें एक चीज़ और आ जाता है गाइस, जो चीज़ आपको देखना है, जैसा कि गाइस बैक स्टिक देख पा रहे हैं एकदम सीधा हो चुका है गाइस हमारा। तो आपको एक चीज़ और देखना है गाइस, क्या इसमें यहाँ का जो डिस्टेंसिंग आप देख रहे हैं गाइस, अगर ये ज़्यादा बेंड रहेगा तो का जो चेन स्टिक का सिस्टम है गाइस, ये क्या होगा कि ये आपका बेंड रहेगा इस तरह से, ठीक है गाइस, इस तरह से बेंड बताएगा, और सीधा रहेगा तो एकदम स्ट्रेट में आपको बताएगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस, तो ये चीज़ को ध्यान देते हुए आपको करना है गाइस, आपका एकदम अच्छे से हो जाएगा। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, एक बार और आपको चेन को इस तरह से पकड़ना है और घुमाना है गाइस स्पीड में, जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है गाइस। तो स्पीड में हम घुमा रहे हैं, चेन उतरने का कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं आ रहा गाइस। उसके बाद आपको क्या करना है, चक्के को लेना है गाइस, ठीक है। उसका चक्का लेने के बाद आपको क्या आपको क्या करना है गाइस, चक्का लेने के बाद आपको क्या करना है गाइस, चक्का को इस तरह से आपको फिट करना है, ठीक है। तो ये देखिए हम जो चक्का को फिट कर रहे हैं, पहले हम चेन की ओर उतार लेते हैं। उतारने के बाद चक्का को हम इस तरह से फिट कर ले रहे हैं गाइस। ये हम डेमो आप लोग को करके दिखा रहे हैं गाइस, ठीक है। चक्का इस तरह से फिट करना है तो इस तरह से आपको डेमो करके देख लेना है, ठीक है गाइस। तो चक्का हम एकदम जो है मिडिल पे कर दिए हैं, करके पकड़ लेना है गाइस, जैसा कि देख पा रहे हैं, ठीक है। मिडिल में करके पकड़ लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह से गाइस आपको घुमा करके देखना है, ठीक है गाइस। तो ये आसानी से घूम रहा है गाइस और चेन उतरने का प्रॉब्लम भी नहीं आ रहा है गाइस, जैसा कि देखे, ठीक है गाइस। उल्टा साइड में हम घुमा रहे हैं और सीधा साइड में घुमा रहे हैं गाइस, तो इसमें भी देखिए चेन उतरने का प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। तो गाइस तो ये चेन निकलता लूज होने की वजह से चेन यहाँ से देखिए उतर गया है, तो इसे आपको टाइट कर लेना गाइस चक्का को, ठीक है। हाफ एक्सल नट को इस तरह से आपको टाइट कर लेना है, हम दिखा देते हैं आप लोग को। तो हम पहले चेन को चढ़ा लिए हैं, उसके बाद गाइस जो है आप डायरेक्टली इस तरह से हाफ एक्सल नट को टाइट करके और एक बार चक्का को घुमा करके आपको देख लेना। तो चलिए हम टाइट कर लेते हैं, फिर आप लोग को बताते हैं और दिखाते हैं। सो गाइस तो ये देखिए मिडिल पे करके जो है हम चक्का को सेट कर लिए हैं और घुमा करके दिखाते हैं आप लोग को। तो देखिए गाइस चेन जो है हमारा एकदम नहीं उतर रहा गाइस, एकदम फर्स्ट क्लास क्लियर हो गया। तो इस प्रोसेस के साथ में आपको कर लेना गाइस, एकदम आसानी से हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। उसके बाद गाइस जिस प्रोसेस के साथ में आप चक्का को खोले थे, ठीक है, उस प्रोसेस के साथ में चक्का को आपको फिट कर देना एकदम मिडिल पे देखते हुए गाइस, एकदम ईजिली हो जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। क्योंकि गाइस वीडियो ज़्यादा लंबा होने के कारण से हम चक्का फिटिंग के बारे में आप लोग को नहीं दिखा पा रहे हैं, ठीक है। इस पर हम ऑलरेडी वीडियो बनाए हुए हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप हमारे उस वीडियो को देख करके चक्का फिट कैसे करना है आप आसानी से कर सकते हैं। और एक चीज़ आप लोग को बताना चाहेंगे गाइस, अगर चेन उतरने का प्रॉब्लम अगर आपका फिर भी ठीक नहीं हो रहा है चेन स्टेक सीधा करने के बाद गाइस, तो ये गियर का अलाइनमेंट आपको देख लेना है गाइस। अगर गियर का अलाइनमेंट है तो गियर का अलाइनमेंट को आपको ठीक कर लेना है। इस पर भी हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, तो हम डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिए हैं, वहाँ से जाकर के आप हमारे उस वीडियो को भी देख करके गियर अलाइनमेंट कैसे ठीक करना है वो भी बताए हुए हैं। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। एक प्यारा सा लाइक करना बिल्कुल।